नमस्कार मैं डाक्टर जे आर्यादो मूंग की खेती में आपका स्वागत करता हूँ मूंग की प्रिजातियां दलहनी फसलों में मूंग का अधिक मात है इसकी खेती लगबग पूरे उत्तरप्रदेश में की जाती है मूंग की खेती के लिए प्रमुक प्रजातियां इस प्रकार हैं जैसे कि टाइप 44, पंत मूंग 1, पंत मूंग 2, नरेंद मूंग 1, पीडियम 54, पीडियम 11, मालवी जोती, समराट, मालवी जागरती तथा आसा आधी प्रजातियां हैं खेत की तैयारी मूंग की खेती के लिए खरीप में समुचित जल निकास वाली दोमट तथा बलूई दोमट भूम सबसे उप्युक्त रहती है खेत की तैयारी के लिए पहली जुताई मित्टी पलटने वाले हल से करने के बाद दो तीन जुताई कल्टीवेटर या देशी हल से करके आखरी जुताई में दो सो से तीन सो कुंटल सड़ी गोबर की खाद मिलाकर खेत में पाटा लगाकर समतल बना लेना चाहिए बीज की मात्रा एवं बुआई मून की बुआई जुलाई के अंतिम सब्ता से अगस्त के तीशरे सब्ता तक करनी चाहिए मून की बुआई के लिए बारा से पंदरा किलोग्राम बीज की प्रत हेक्टर आवस्चता होती है मूंग की बुआई कूड में हलके पीछे करनी चाहिए मूंग की बुआई में लाइन से लाइन की दूरी 30-35 cm रखनी चाहिए बुआई से पहले प्रत किलोग्राम बीज को 2 ग्राम थीरम या 1 ग्राम करवंडा जिम से उपचारित करने के बाद बीज को राइजोबियम कल्चर के एक पैकिट से 10 किलोग्राम बीज को उपचारित करके बुआई करनी चाहिए खाद एबं उर्बरक मूंग की फसल में 15 kg नाइट्रोजन, 40 kg फास्पोरस तथा 20 kg गंधक प्रत हेक्टर की दर से तत्व के रूप में बुआई के समय देना चाहिए मूंग फसल में फली बनते समय दो प्रतिसत यूरिया के घोल का छिड़काव से अच्छी उपज प्राप्त होती है सिचाई, मूंग की फसल में सिचाई भूम की किस्म के अनसार करनी चाहिए खरीब की फसल में कम बर्सा होने पर फलीयां बनते समय एक सिचाई करने की आवश्यक्ता पड़ती है खर पत्वार नियंतर्ण, मूंग की फसल में बुआई के लगबग 30 दिन बाद निराई गुडाई करनी चाहिए खर पत्वारों के रसाइनिक नियंतर्ण के लिए पैंडा मिथलीन 30 इशी की 3.3 लीटर मात्रा 600-700 लीटर पानी में गोल कर बुआई के दो या तीन दिन के अंदर खर पत्वारों के जमाव से पूर्ब प्रत हेक्टर की दर से छिड़काव करना चाहिए जिससे खर पत्वारों का जमाव ही न हो सके रोग नियंतर्ण मूंग में प्राया पीला चित्रवर्ण रोग लगता है इस रोग के नियंतर्ण के लिए मुझैक अब रोधी प्रजातियों की बुआई करें तथा रासानिक नियंतर्ण के लिए डाई मिथोएट 30 इशी की 1 लीटर मात्रा 600-700 लीटर पानी में मिला कर प कीट नियंतर्ण मूंग की फसल में थ्रिप्स हरे फुद के एवं कमला कीट लगते हैं इनके नियंतर्ण के लिए क्यूनाल फास 25 इसी रसायन की 1.25 लीटर मात्रा को 600-700 लीटर पानी में घोल कर प्रत हेक्टर की दर से छिड़काव करना चाहिए कटाई एवं उपज जब फसल में फलियां पक कर अच्छी तरह सूख जाएं तब कटाई करनी चाहिए कटाई करने के बाद फसल को सुखा कर मराई करके दाना निकाल लेना चाहिए खरीब की फसल में मून की उपज बारा से 15 कुंटल प्रत हेक्टर प्राप्त होती है धन्यवाद